हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel MP academy में। दोस्तों, आज है 11 अप्रैल 2021 और 11 अप्रैल 2021 से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर्स हैं उन सभी को हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। दोस्तों, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट को एक लाख रुपए से बढ़ाकर कितने लाख रुपए कर दिया है दोस्तों? तो ये कर दिया है दो लाख रुपए। दोस्तों, आप सभी को पता है जो आरबीआई है वो भारत के अंदर यानी कि हमारे देश भारत के अंदर सभी मौद्रिक नीतियों को कंट्रोल करता है। इसी के तहत दोस्तों जो डिजिटल पेमेंट बैंक होते हैं जैसे कि पेटीएम है, फ़ोनपे है, इस तरीके के जो बैंक हैं इनकी डिपॉजिट लिमिट को एक लाख रुपए से बढ़ा करके दो लाख रुपए कर दिया है। ठीक है, आरबीआई के बारे में आप सभी जानते होंगे, 1935 में इस्टेब्लिश हुआ था, हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसे बैंकों का बैंक, बैंक भी कहा जाता है। अगर वर्तमान गवर्नर की बात करें तो वो हैं शक्तिकांत दास। दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक ने अभी अपना रिवर्स रेपो रेट और रेपो रेट दोनों दरें प्रकाशित की थी। उन दोनों को आपको कमेंट में मुझे बताना है कि भारत की अभी रिवर्स रेपो रेट और रेपो रेट कितनी है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत और किस देश ने 8 अप्रैल 2021 को सीमा पर फैलाए जाने वाले आतंकवाद सहित आतंकवाद के तमाम रूपों की निंदा की है? तो दोस्तों, हाल ही में आप सभी ने देखा कि आतंकवाद चरम सीमा पर है और भारत की सीमाओं पर साथ ही मालदीव की सीमाओं पर आतंकवाद बहुत ही बढ़ता जा रहा है। तो इन सभी गतिविधियों की भारत और मालदीव कंट्री ने निंदा की है। इसको याद रखना दोस्तों, ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे पर से सवाल बन सकता है। नेक्स्ट क्या है दोस्तों हमारा, फुटबॉल को संचालित करने वाली संस्था फीफा ने निम्न में से किस देश के फुटबॉल फेडरेशन को सस्पेंड कर दिया है? तो दोस्तों, भारत, भारत ही नहीं बल्कि विश्व में जितने भी कंट्रीज़ हैं, जितने भी कंट्रीज़ में फुटबॉल फेडरेशन है, उन सब का मैनेजमेंट फीफा संभालता है। फीफा जो कि फुटबॉल की एक संस्था है, फुटबॉल से रिलेटेड है, इसने अभी हाल ही में पाकिस्तान की फुटबॉल फेडरेशन को सस्पेंड कर दिया है दोस्तों। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है दोस्तों, पाकिस्तान की फुटबॉल फेडरेशन को सस्पेंड कर दिया है किसने? फीफा ने। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से किस देश ने कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को लेकर भारत से आने वाले यात्रियों पर 11 अप्रैल से 28 अप्रैल तक अस्थायी रोक लगा दी है दोस्तों? तो ये लगा दी है न्यूजीलैंड ने। दोस्तों, न्यूजीलैंड कंट्री ने कोरोना के चलते 11 अप्रैल से 28 अप्रैल तक अस्थायी रोक लगा दी है। अब भारत से यात्री न्यूजीलैंड नहीं जा सकेंगे।
नेक्स्ट है हमारा, निम्न में से किस देश ने कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को लेकर, ये हम पढ़ चुके हैं दोस्तों, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका भी राइट आंसर क्या है? न्यूजीलैंड ही है। नेक्स्ट है, किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने सबसे अधिक वनडे जीत दर्ज करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है दोस्तों? तो ये बनाया है ऑस्ट्रेलिया की टीम में। ऑस्ट्रेलिया महिला की टीम वर्ल्ड फेमस है दोस्तों, वर्ल्ड में सबसे अच्छी अगर महिला क्रिकेट टीम है तो वो ऑस्ट्रेलिया की है। और इसने सबसे अधिक वनडे, वनडे का मतलब होता है दोस्तों पचास ओवर वाला फॉर्मेट, वनडे फॉर्मेट में पचास ओवर का मैच खेला जाता है और इसमें जीत दर्ज करने का रिकॉर्ड, विश्व रिकॉर्ड बनाया है किसने? ऑस्ट्रेलिया ने। सबसे ज़्यादा जीत दर्ज करने का वनडे, सबसे ज़्यादा वनडे जीत दर्ज करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट है हमारा, विश्व बैंक ने किस राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए 3.2 करोड़ रुपए करोड़ डॉलर की एक परियोजना को मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों वर्ल्ड बैंक ने मिजोरम राज्य, मिजोरम राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए 3.2 करोड़ डॉलर की एक परियोजना को मंजूरी दी, दे दी है। अब चूंकि ये वर्ल्ड बैंक ने किया है, वो भी नॉर्थ ईस्ट के राज्य के लिए किया है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है दोस्तों, इसको अच्छे से आप याद कर लेना। नेक्स्ट है हमारा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसे आप inter, international monetary fund IMF के नाम से जानते हैं, ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की विकास दर का अनुमान बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो दोस्तों ये कर दिया है बारह दशमलव पाँच प्रतिशत। दोस्तों जो हमारा वित्त वर्ष 2021-22 है, इसके लिए हमारी जीडीपी ग्रोथ यानी कि भारत की जीडीपी ग्रोथ बारह दशमलव पाँच प्रतिशत अनुमानित की गई है। किसके द्वारा? तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि आईएमएफ के द्वारा। अगला है दोस्तों, किस राज्य में 100 मेगावाट बिजली उत्पादन क्षमता वाला भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर संयंत्र स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा दोस्तों तेलंगाना स्टेट में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर संयंत्र है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ लगाया जाएगा दोस्तों? तेलंगाना में। और इसकी क्षमता कितनी है? तो इसकी क्षमता है सौ मेगा, सौ मेगावाट बिजली उत्पादन करेगा ये। दोस्तों इस तरीके से हमने 11 अप्रैल के कंप्लीट करंट अफेयर्स पढ़ लिए हैं। इसी तरह डेली करंट अफेयर्स पाने के लिए इसके क्विज भी हम डालते हैं। टेलीग्राम पर आप हमसे जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको इसके क्विज मिल जाते हैं दोस्तों, और साथ में डेली करंट के पीडीएफ भी वहीं पर उपलब्ध है। तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल डेली करंट अफेयर्स के लिए, सभी टॉपिक के लिए, मध्य प्रदेश से रिलेटेड, upsc, MPPSC, railway, Vyapam, सभी एग्जाम्स के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।